आप सभी को उमीद करता हूँ कि आप लोग एकदम बढ़िया होंगे जी मज़े में होंगे मैं भी बढ़िया हूँ मज़े में वगदम तो दोस्तों आप लोगों ने देखा हूँ कि काफी दिनों से मैंने अपनी पाइक की सर्विस नहीं की थी मैं हमेशा बोल रहा था कि आप भी इसे समझ के इसे पर्चेस करके अपने गाड़ी में वापस से जान ला सकते हैं मतलब हां होता है ना कि गाड़ी सर्विस के बाद काफी दिन चैई जाता है तो थोड़ा सब कंजोर हो जाता है उसे वापस से खाने की जरूरत फड़ती है फिर से जाकर वह रिचार् करने के बाद पाया है वो है देखो बस यह देख लिए केस्ट्रॉल का पावर वन है 10W 3040 है और यह देखो यह क्या लिखा हुआ सिंथेटिक टेक्नलोजी इंजयन ऑई है जी हां मेरे को भी यह पता है कि यह पुली सिंथेटिक प्योर सिंथेटिक जो बोलते वह वैसा इंजयन नहीं है एक लिटर का बोटल है चारसो बीस रुपार मिला है इसका अगर आपको हंड़ से एक सो पची सी सी तक में यूज करना है तो इसका जो है ना 900 ml का भी आता है यह आप देख सकते हैं यह वन लिटर वाल है तो यह एक ऐसा चीज है ना बहुत मैंने काफी जादा रिसर्च किया हर ब्रैंड का इंजयन ऑईल को कौन सा बहतर रहेगा इस ठंडे में अब यह लिखता है कि इसमें सिंथेटिक टेक्न टेक्निलोजी है मतलब इसमें सिंथेटिक टेक्निलोजी के बहुत सारे प्रॉपर्टीज है लेकिन प्योर सिंथेटिक और नहीं है मैं अब भी भी बता दू आपको लेकिन फार बेटर देन अग्दर ऑईल पढ़िया है जी दूसरे और से आप इसे अपने ठंडे के मौसम यूज कर सकते हो यार काफी लोग ग्रेड में परिशान हो जाते है कि कौन सा ग्रेड यूज करे दस तब्लू चालीस यूज करे 15 यूज करे ठंड के मौसम में तो भाई मैं बता दूं कि पहले वाला जो ग्रेड रहता है ना स्टार्टिंग वाला चो दस और पंदरा आप बोल रहे हो उसको जितना मिनिमाम यूज करो ठंड के मौसम में और आगे वाला मैटर नहीं करता है चाहिए वह आप तीस करो चालीस करो तो कोई फाइदा नहीं है मतलब ना पैसा लग रहे है और ग्रेड बना के कोई फाइदा नहीं है क्योंकि ठंड में 30 के उपर टेंपर कि इस रेट में इसके अलावा कोई भी ऐसा टेक्नलोजी वाला और नहीं मिला मेरे को तो यह तो चलो जी हो गया इंजन और यह ठंड निकाल देगी जी कोई इसूस तो नहीं आनी चाहिए लेकिन लेकिन इंजन और चेंज करने से पहले बहुत बड़ा कुश्चिन माक आता है गाणियों में जैसे कि आपने गाड़ी को दो तीन बार ऐसे दिखी मैं आपको ज्यादा हेर फेर में नहीं डाल लो आपके सामदे यह देखो जी यह है एंजन फ्लश और हां किसी भी चीज मेरे को स्पॉंसर नहीं है नहीं कोई कमपनी वालों ने बेजा है मैं आपको हम हमेशा एक्सपरिमेंट करके दिखाता हूं तो खुद के पैसे से बाए करके दिखाता हूं एक एक चीज तो यार मानता हूं थोड़े लेट से आती वीडियो हमेशा कुछ भी खरीद के नहीं दिखाए सकते हूं तो चलो या ठीक कि यह देखो इंजन फ्लश यह 3M का अपन वीडियो नहीं देखे तो वो भी आई बेटन में मिल जाएंगे दूस्तो इंजन फ्लश एक ऐसा चीज होता है ना जैसे कि इंजन में कचड़ा जम जाता है स्लज हो गया स्लश हो गया तो उसे हम उपर से नहीं निकाल सकते कचड़े को और अगर एक वो कचड़ा जमते जम जमते गया तो फिर क्या होता है कि आप नया इंजन ओल भी डाल रहे हो तो उसमें कचड़ा बढ़िया से मेक्स होके मतलब पावर नहीं बनाता है गाली में सब कुछ आपको फ्री नहीं करेगा स्मूथ नहीं करेगा गाडी को प्रॉब्लम भी होगी एक टाइम में आपकी पिस्टन ड्रिंक्स भी फंस सकती है तो यह एक ऐसा प्रोड़क्ट है यह जो है एंजन फ्लश यह कुछ क्वैंटिटी आपको पुराने इंजन ओल में मिलाना पड़ता है तो वह साफ कर देता है इंजन आपको खोलने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा अंदर ही अंदर से प इसे हम देखेंगे कि यह क्या रिजल्ट करता है तो जरूरी रहता है मैं आपको लोगों को रेकमेंड करूंगा ना कि आप हर दूसरे या हर तीसरे सरुष चलो दूसरे छोड़ दो हर तीन बार जो ऑईल चेंज करवा रहे हो ना सपोस्स कूटी में करवा रहे है तीन-छे मेरे को काफी ज्यादा इफेक्टिव लगा यह चीज और तीसरा चीज जो दोस्तों मेरे पास है ना वो है देखो कि यह स्पार्क प्लक दोस्तों एक बात याद रखो स्पार्क प्लक और एयर फिल्टर बहुत ही इंपोर्टेंट रोल प्ले करता अगर आप इंजन और चें प्लक और एयर फिल्टर चेंज करना जरूरी होता है तो मैंने एयर फिल्टर की ओरडर दे रखी है वह अभी तक आया नहीं तो आप सभी लोग समझते हो कि कौन सा चीज होता है वह गंदा होने के बात एयर फिल्टर समझो हमारा नोस का फिल्टर है अब यहां पे हम कोई देखो यार नग का है एसे तो मैं बोश की उज़र हूं लेकिन फिर भी अब देखे होंगे कि मेरा काम में मैं एक्सपरिमेंट करके देखते रहता हूं कि नए नए चीज़ों में फर्क क्या पड़ता है वैसे कफी लोग सजेस्ट करते हैं कि ज्यादा नए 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 चीज जादा इंजलो नहीं बदलना चाहिए गाड़ी में आप लोग भी बोलेंगे कि एक बार कैस्टॉल यूज करता है एक बार मोतुल यूज करता है अगला बार दूप सार यूज करता है लेकिन दोस्तों मेरा काम है एक्सपरिमेंट करके देखना और आप लोगों को दिखाना क कि वह प्रोड़क्त रिजल्ट कैसे कर रहा है अब मेरे पास कोई दस गालिया तो है नहीं कि मैं सब में अलग अलग एक्सपरिमेंट करूंगा तो इसलिए मैं सेम गाड़ी मैं एक्सपरिमेंट करता हूं तो देख लो जी यह सब चीजों का ना डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा लेकिन यह ध्यान से लेना आप क्योंकि उसमें पहले रिव्यूज आप पड़ लेना कि कौन से आप गाले के लिए ले रहे हो और क्या उससे रिलेटेट कोई क्वेश्चन है तो समय देख लोगा अगर आप किसी ने क्वेश्चन किया है उस गाड़ी में आपको फायदा हो अब मेरे जो व्यूवर से मेरे जो भाईयों बैंडों हैं वो लोग जानते हैं कि मैं जो चीज बताता हूं आपको वो एकदम कुछ ऐसे चीज बताता हूं और जिनको केर करना है उन्हीं के लिए मैं वीडियो बनते हूं जिनको सच में अपने वहिकल की केर करना है और जिनको नई करना है वो भी जानते हैं कोई फायदा नहीân है यहाँ देखके तो यही सब कुछ चीज हैं अब इनको needle harsh fact к 7 of वादा काम करता है तो दोस्तों यही कुछ चीज़ थी जो आप लोगों को दिखाने थी उमीद करता हूं कि पसंद आओको तो दोस्तों वीडियो अच्छा नगओको तो वीडियो को लाइक किजेगा शेयर किजेगा और साथी साथ इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजेग तो दोस्तों मिलते हैं फटाफट एक और ने कमाल वीडियो में टिल रेंचे हैं जया भारा है